हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ दूध वाली सेवइयों की recipe. फ्रेंड्स, ये seviyan बहुत ही टेस्टी लगती हैं और पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाती हैं। तो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो पाँच मिनट में फटाफट से ये recipe ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है recipe पसंद आएगी। recipe पसंद आए तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे मैंने ले लिए sawaiyan. तो आप इस तरह की ये देखिए, बारीक वाली sawaiyan भी ले सकते हो या इस तरह की भी sawaiyan कई तरह की आती हैं। और ये दस रुपये का एक पैकेट मिलता है, बहुत ज़्यादा महँगी नहीं होती है। तो बस इसको मैंने छोटा छोटा कर लिया है और चलिए अभी इसको फ्राई कर लेते हैं। तो अभी गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है, इसमें मैं दो चम्मच घी डाल दूँगी। तो घी मेल्ट हो चुका है, अभी इसमें हम डाल देंगे यहाँ पे sawaiyan. तो बस इसको यहाँ पे डाल के एक दो मिनट के लिए फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा चे, कलर चेंज करना है इसका। तो गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे क्योंकि हाई फ्लेम पे ही बहुत जल्दी से जल जाती हैं। फ्रेंड्स, इस recipe को आप करवा चौथ पे ट्राई कर सकते हो या Eid पे ट्राई कर सकते हो या कभी भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो बहुत सस्ते में बन के तैयार हो जाती है, मुश्किल से दस रुपए की मिलती है और बहुत जल्दी से बनती है। तो फ्रेंड्स, आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे मैंने सेवइयों को फ्राई कर लिया है, इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, ये देखिए। तो बस अभी फिर से मैंने एक पैन रख दिया है। तो इसमें मैं यहाँ पे दूध डाल लूँगी। मैं यहाँ पे एक लीटर दूध डाल रही हूँ, आपको जितनी भी बनानी है तो आप उस हिसाब से बना सकते हो। तो बस इसको एक बार यहाँ पे हम चला लेंगे और इसमें चीनी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं एक कप चीनी डाल रही हूँ इसमें। और चीनी डाल के भी इसको हम एक दो मिनट के लिए चलाएंगे जब तक इसमें एक उबाल नहीं आ जाता। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर से याद दिला देती हूँ कि अगर आपको recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो बस यहाँ पे अच्छा सा दूध में उबाल आ चुका है। तो अभी जो हमने seviyan फ्राई करके रखी हुई हैं वो यहाँ पे मैं इसमें डाल दूँगी और इसको दो तीन मिनट के लिए हम इसको चलाएंगे जब तक ये थोड़ी सी गाढ़ी नहीं हो जाती। तो बस इसको यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे मीडियम रखना है। अभी इसमें बहुत ही अच्छा सा उबाल आ रहा है तो यहाँ पे मैं इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दूँगी और थोड़े से यहाँ पे पिस्ता बारीक बारीक कट करके मैं इसमें डाल दूँगी। यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो बस यहाँ पे अभी गैस का फ्लेम मैं ऑफ़ कर दूँगी क्योंकि इसको हमें थोड़ा सा पतला ही रखना है। थोड़ी सी देर रखने के बाद में ये गाढ़ी हो जाती हैं, काफ़ी थिक हो जाती हैं। तो बस ये देखिए गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे ऑफ़ कर दिया है और चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो तीन मिनट रखने के बाद ही ये काफ़ी थिक हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ी हो जाती हैं। तो कितनी बढ़िया सी यहाँ पे seviyan बन चुकी हैं। इसीलिए हमें थोड़ी सी पहले से ही पतली उतार लेनी है जिससे ये बाद में थोड़ी सी गाढ़ी भी हो जाए तो बिल्कुल ठीक ठाक रहें। तो बस अभी इसको सर्व कर लेते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे इसके ऊपर से डाल दूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़े से बादाम, थोड़ा सा पिस्ता, टूटी फ्रूटी। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको recipe ज़रूर पसंद आई होगी। recipe पसंद आई है तो एक लाइक करें, शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।